तो स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kisan Express में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे जो हमारे अमरूद की फसल होती है या अमरूद का बाग हम जिसे कहते हैं, उसके कीट नियंत्रण के बारे में। यानी कि अगर हमारे अमरूद के बाग में अमरूद के पेड़ के ऊपर अगर कीट लग जाए तो उसका नियंत्रण किस प्रकार कर सकते हैं और कौन कौन से जो हमारे कीटनाशक है उनका प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों अब जुलाई का महीना चल रहा है और जुलाई के महीने में अमरूद का जो फल है वो आना शुरू हो जाता है और उसका साइज़ 1 से 1.5 इंच का हो जाता है। दोस्तों अगर बात की जाए इस दौरान जो हमारे अमरूद का जो बाग होता है, अमरूद का जो हमारा पौधा होता है, उसके ऊपर कीटों का बहुत सा प्रकोप शुरू हो जाता है। तो कीटों के नियंत्रण के लिए अनेक प्रकार के कीटनाशक मार्केट में आए हुए हैं, लेकिन आपको कीटनाशक का प्रयोग करने से पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि जो आपका अमरूद का पौधा है उसके ऊपर किस प्रकार का कीट लगा हुआ है, उसी के अनुसार आपको कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों कई बार हम ये नहीं देखते कि किस प्रकार का कीट है और हम बहुत से महंगे स्प्रे भी कर देते हैं, जिससे हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है। इसलिए कीटनाशकों का प्रयोग करते समय हमें हमेशा ये देखना चाहिए कि हमारे जो हमारा अमरूद का जो बाग है उसके अंदर किस प्रकार के कीट लगे हुए हैं। दोस्तों अमरूद के बाग के अंदर मुख्यतः दो प्रकार के कीट लगते हैं। एक तो होते हैं जो जिसे हम छाल भक्षक कीट कहते हैं। उस प्रकार के कीट दोस्तों हमेशा अमरूद के हमारा जो पौधा है या तो उसके तने के ऊपर रहता है या उसकी जो टहनियाँ होती है उसके ऊपर रहता है। वो हमारे जो तना है उसके अंदर एक सुराख कर लेता है, उसके अंदर रहता है, या फिर अपने मल के द्वारा एक आवरण तैयार कर लेता है, एक लाइन सी बना लेता है, वो उसके अंदर रहता है। देखने में वो लाइन हमें ऐसी लगती है जैसे वो मिट्टी की लाइन है या फिर जैसे डिमक लगी हुई है। दोस्तों अगर हम उसको कुरेद कर देखेंगे तो उसका साइज मोटा होता है थोड़ा कीड़े का, और उस कलर में वो या तो गहरे काले कलर का होगा या फिर गहरे हरे रंग का होगा। तो दोस्तों इस प्रकार हम उसकी पहचान कर सकते हैं। अगर छाल भक्षक कीट जो है वो कीट जो है हमारे जो पौधे के पत्तियां हैं उनको नुकसान पहुंचाता है और जो हमारा पौधे का तना है उसको नुकसान पहुंचाता है। इस प्रकार के कीट के नियंत्रण के लिए दोस्तों आप सबसे पहले आप ये वीर कॉम्बी 505 है मेरे पास चंबल की, यानी कि इसके अंदर साल्ट है क्लोरोपाइरीफॉस 50% प्लस साइपरमेथ्रिन 5%। दोस्तों आप इसका प्रयोग 3 ml पर लीटर के हिसाब से कर सकते हो और जो आपका छाल भक्षक कीट है उससे आप आसानी से निजात पा सकते हो। इसके लिए आपको ज़्यादा महंगे स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं होती, आपका जो छाल भक्षक कीट है इससे आसानी से मर जाएगा। इसके अलावा अगर आपको ये आसानी से नहीं मिलती मार्केट के अंदर तो इसका अल्टरनेट है साइपरमेथ्रिन 25%, आप इसका प्रयोग कर सकते हो और इसका प्रयोग आप 2 से 2.5 ml प्रति लीटर के हिसाब से कर सकते हो और जो छाल भक्षक कीट है उससे आसानी से निजात पा सकते हो। दोस्तों जो हमारा अमरूद का पौधा होता है उसकी जो कीट है उसकी सेकंड कैटेगरी के अंदर आते हैं, जो फल के अंदर कीट लग जाता है। दोस्तों इस प्रकार का जो कीट होता है हमारा फल का जो 1.5 से 2 इंच का साइज हो जाता है उस समय की जो हमारा कीट है वो फल के अंदर लग जाता है और फल के ऊपर एक सुराग बना लेता है जिसके द्वारा वो उसके अंदर प्रवेश करता है। दोस्तों देखने में मुख्यतः ये सफ़ेद रंग का होता है और साइज में छोटा होता है। इस प्रकार के जो हमारे कीट है जो हमारे प्रोडक्शन को तो कम करते हैं, साथ ही साथ जो हमारी गुणवत्ता है हमारे अमरूद की जो वो कम कर देते हैं और मार्केट के अंदर हम उसको सेल नहीं करते और हमें उनका उचित भाव नहीं मिलता। तो दोस्तों इस प्रकार के कीट के नियंत्रण के लिए आपको थोड़ी सी कॉस्टली जो कीटनाशक है उसका प्रयोग करना पड़ेगा और इसके नियंत्रण के लिए दोस्तों आप ये मेरे पास कोराजिन है, आप देख सकते हो, इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। और अगर आप कोराजिन की अगर डोज की बात की जाए तो कोराजिन को आप 8 से 10 ml प्रति लीटर प्रति टैंक के हिसाब से, यानी कि 18 से 20 लीटर का जो हमारा स्प्रे पंप होता है उसके अंदर 8 से 10 ml आप प्रयोग कर सकते हो। अगर आप ट्रैक्टर वाली आप जो स्प्रे पंप होता है बड़ा उसका प्रयोग करते हो तो 150 ml Coragen 500 litre पानी के अंदर प्रयोग करके आप स्प्रे कर सकते हो। कोराजिन का प्रयोग करते समय आपको ये सावधानी बरतनी है, इसके साथ आप किसी प्रकार का कोई अन्य कीटनाशक, फंजीसाइड या कोई ग्रोथ प्रमोटर वगैरह कुछ नहीं डाल सकते, इसका आपको अकेले प्रयोग करना पड़ता है। तो दोस्तों ये जो अगर कोराजिन की बात की जाए तो ये जो हमारा अमरूद है उसके अंदर प्रवेश कर जाती है और लगभग 10 से 15 दिन के इसके अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हैं। दोस्तों इस प्रकार आप जो हमारा छाल बक्स कीट है या फिर जो हमारा फल का कीट है अमरूद का, उससे आप आसानी से छुटकारा पा सकते हो और एक स्वस्थ और भरपूर पैदावार ले सकते हो। दोस्तों आने वाली वीडियो में आपको खेती बाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल को। धन्यवाद। जय हिंद।